हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए हम आपको अप, अपनी किचन की तरफ़ लेके चलते हैं। आज हम बेसन का थेपा बनाते हैं। इसको थेपा भी बोलते हैं और बेसन की कतली भी बोलते हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं, हमारे यहाँ ऐसे बनाया जाता है। और बेसन हमने लिया और बेसन में नमक, मिर्ची और पानी ऐड करके, जैसे एक कटोरी बेसन में हमने साढ़े तीन कटोरी पानी डाला, ऐड किया उसमें, फिर हमने उसमें मिर्ची और नमक भी ऐड कर दिया साथ में। अब इसको हमको काफ़ी अच्छी तरह चला लेंगे चम्मच से कि ये इसकी जो गुठलियाँ होती हैं ना वो सारी मिक्सअप हो जाएँ अच्छी तरह। तो इसको हम अच्छी तरह फेंटेंगे। इसको एक, ये एक कटोरी में चार साढ़े तीन कटोरी पानी डालते हैं। फिर इसको हम अच्छी तरह फेंट के फिर हम इसको कढ़ाई में रख देंगे ऐसे ही। इसको हम फिर अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे, काफ़ी अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। अभी फ़िलहाल हम इसको मिक्सअप कर लेते हैं। और वैसे ना इसको हैंड मिक्सर से भी कर सकते हैं, लेकिन उससे हम ज़्यादा अच्छी तरह नहीं करते क्योंकि उसमें बेसन ज़्यादा घुल जाता है। इसीलिए अब हम इसको घोल के ऐसे अब हम इसको चलाएँगे। जब तक चलाएँगे इसमें गाढ़ापन नहीं आ जाएगा, क्योंकि ये है ना ज़रा सा भी बंद करेंगे तो ये लग जाएगा, नीचे से जमता जाता है ना, इसीलिए हम इसको बराबर ऐसे ही चलाते रहेंगे। क्योंकि ज़रा भी लग गया तो गुठली पड़ जाएँगी तो फिर वो मिक्सअप हो नहीं पाएगा अच्छी तरह, क्योंकि बेसन बहुत जल्दी कढ़ाई में लगता है और ये बहुत जल्दी गाढ़ा होता है। अब जैसे हमने तेज़ गैस पे इसको हम बनाएँगे तो ये नीचे से, अब जैसे हम कलछी चला रहे हैं तो ये नीचे से लगता जाएगा, थोड़ा थोड़ा गाढ़ापन आता जाएगा नीचे से, और हम इसको चलाते जाएँगे, ऐसे ही इसको चलाते जाएँगे। और इसमें नमक, मिर्ची और बस ये और पानी ऐड कर दिया। इसको हम ऐसे ही खदका लेंगे अच्छी तरह, काफ़ी तरह अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। देखिए अब ये ना इसमें गाढ़ापन आ गया है, अब ये थोड़ा टाइट हो जाएगा, पर हम इसको बराबर ऐसे ही चलाते रहेंगे। लेकिन जो भी इसकी जब गांठें पड़ी होंगी ना वो सारी घुल जाएँगी। थोड़ा टाइट चलेगा लेकिन ये इसको हम ऐसे ही चलाते जाएँगे। और फिर थोड़ी देर बाद हम इसको ना गैस को स्लो कर देंगे, क्योंकि फिर स्लो गैस पे हम इसको बराबर चलाते जाएँगे जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता। और इसमें उबाल आता जाएगा इसको, उसके बाद भी हम प्रॉपर चलाते जाएँगे। इसी बीच में हम कढ़ाई में वो सॉरी इसी बीच में हम ना थाली में घी लगा लेंगे, क्योंकि थाली में घी लगाएँगे फिर हम इसको जमाएँगे ना तो ये अच्छी तरह बर्फ़ी की तरह पीस हो जाते हैं इसमें। अब देखिए हम इसको चला रहे हैं और हम चलाते जाएँगे। और इसके बनाने की पहचान ये है कि जैसे हम कलछी में ले रहे हैं ना तो इसको हिला के देख लेना चाहिए, उसमें कंपन आ जाए ना उस बेसन में तो समझ लो कि हमारा बेसन तैयार है पूरा अच्छी तरह से। और इसको हम और थोड़ा सा ऐसे चला लेंगे और देखिए ये काफ़ी थिक हो गया है। और इसको ऐसी कलछी में फिर लगा के देखेंगे। अभी अब और चला लेते हैं, इसमें जितनी भी गुठलियाँ होंगी वो सारी घुल जाएँगी। अब देखो ये हम हिला के देख रहे हैं, ये हिल रहा है, कंपन है, ये हमारा तैयार हो गया है।
अब हम इसको एक सार करके अच्छी तरह थाली में लगा लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हम इसमें थोड़ा सा और चला के देखते हैं, क्योंकि ज़रा सा भी कच्चापन रह जाता है तो फिर टेस्ट में भी फ़र्क आ जाता है। तो ये और फिर ये ना गाढ़ा होने के बाद भी थोड़ा पानी छोड़ता भी है। फिर हम स्लो गैस पे इसको ऐसे ही बनाएँगे तो और पतला हो जाएगा। पर कुल मिला के ये पूरा रेडी है। पर अब हम इसको थोड़ा सा और कर लेते हैं, देखें इसमें कोई गांठें वाँठें नहीं रह गई हो नीचे। जब तक हमने धनिया पाउडर धनिया, मिर्ची काट के रखा हुआ है और फिर हम इसको ना थाली में डाल देंगे अच्छी तरह। अभी उतार के देखिए हम आपको दिखाते हैं, ये थाली में हमने निकाल लिया है। अब इसको हम ऐसे पलट देंगे और इसको थाली को थोड़ा हिला देंगे कि ये हमारा बेसन सब तरफ़ अच्छी तरह से फिक्स हो जाए। अब इसको जब तक हम ठंडा करने रखते हैं, इसी बीच हम ऑयल गरम कर लेते हैं। ऑयल में हम थोड़ी सी राई और मिर्ची और थोड़ा सा हरा धनिया, हरी मिर्ची, थोड़ा सा अमचूर पाउडर। इसको हम ऐसे हमारी बर्फ़ियाँ तैयार हो गई हैं, कतली छोटी छोटी वो हमने काट के रखी हुई हैं। ऑयल में हमने राई छोड़ दी है और थोड़ा सा जीरा भी छोड़ दिया है और जब तक ये गर्म होगा, इसमें हमने हरी मिर्च भी डाल दी है। फिर हम ना इसमें थोड़ा सा सूखा धनिया भी ऐड कर देंगे। थोड़ा सा सूखे धनिए से ऐसा है ना कि वो जो कतली बनाते हैं ना तो वो आपस में नहीं चिपकती हैं एक एक हो जाती है। अब इसमें हमने थोड़ा हल्दी मिर्ची भी डाल दी, थोड़ा मसाला होगा ना तो मसाले से बेसन में अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा अच्छी तरह। तो अब हम इसको ऐसे ही काट के हमारी जम चुकी थी तो अब हम इनको फ्राई कर लेंगे ऐसे। फ्राई करने के बाद इसमें थोड़ा सा हम अमचूर भी डाल देंगे। अमचूर से थोड़ा खट्टापन आ जाता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में ये। चाय के साथ भी खा सकते हैं और इसकी सब्ज़ी भी बनती है। इन कतलियों की सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है, बेसन वाली सब्ज़ी बोलते हैं ना, बहुत टेस्टी बनती है। अब हम इसमें थोड़ा सा और जो भी मसाला है ना वो भी डाल देंगे। अब इसको ऐसे धीरे धीरे हम चलाएँगे। अब धनिया भी डाल दिया है तो ये एक अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा हम किसी और से चलाएँगे तो ये हलवा सा हो जाएगा। तो लेकिन हम इसे कलची से चलाएँगे ना, बड़े सावधानी से चलाएँगे तो ये एक एक ही पीस रहेगा और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है चाय के साथ। फ्रेंड, आप भी बना सकते हो, आप हमें कमेंट करके बताइए इसको आपके यहाँ क्या बोला जाता है। हमारे यहाँ तो इसको थोपा भी बोलते हैं और थेपा भी बोलते हैं और बेसन की कतली भी बोलते हैं। और हमारे यहाँ बहुत बरसातों के टाइम पे बहुत अच्छा लगता है खाने में ये गरम गरम चाय के साथ। चलिए फ्रेंड, हमारा थोपा तैयार है। अब हम आपको प्लेट में, आप भी आ जाइए। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।